हाँ बहार मुझे बहुत लोगों ने अलग-अलग नाम दिया अभिनाफ के लिए रुबिना के लिए बट मैं जानना चाहती हूँ क्यों मेरा लव एफेक्शन अभिनाफ के लिए जीरो भी नहीं था स्वारी टूसे बट मैं उन्हें बिल्कुल भी नहीं पसंद करती हूँ क्योंकि आज आप कान खोल के सुनलो बात सब मुझे केते रुबिना ने मेरे पर पानी फेका तो सड़नली सती सावितरी हो गई सड़नली प्रपती व्रता हो गई सड़नली उनको पती याद आ गए वो जो आपका शादी शुद्र जिंदी की डिवास पर आ गई थी भाई साथ वहां पर अभी नव के सब फोटो फाड रहे थे तो मैंने बेडा उठाया अभी नव को कि मैं इसे इंटरस्टिंग बनाओ मैंने अभी नव को इंटरस्टिंग बनाया मैंने उनमें एक क्योंकि बोरिंग से इंट्रेस्टिंग बना सकती हो मैंने का ओके मेरे बाएं हाथ का जादू है तो मैंने किया ना तो इसमें क्यों भड़कने का क्यों भड़कने का आप लोग देखिए जब से मैं रुबिना और अभिनाव की लाइफ में गई हूँ जब से उन्होंने पानी डाला मेरे पे बिना वज़े मुझे नहीं पता तब से रुबिना और अभिनाव एक हुए हैं आज वो लोग साथ हैं मेरी वज़े से ना के किसे और की वज़े से क्योंकि मैं जब आई तो उन दोनों में पती पतनी और वो वो जब आई तो दोनों में इमोशन आया और दोनों एक हुए आज दोनों एक हैं इसलिए तिसरी कहता है दूसरी आउरत आई तब जाके यह हस्बन वाइफ एक हुए मुझे नहीं समझ देखे मेरे बाड़ी पे पानी फेका गया राकी सावन थो मैं कोई मुझे हाथ भी लगा दे तो मैं चीर डालती हूँ मुझे तो पानी फेका गया था लेकिन मैं खामोश रही मैं जन्ता से और बिग बॉस से और सलमान जी से नयाई मांगना चारी थी कि मैं यहाँ पे कहां का सुरवार हूँ कहां का सुरवार हूँ 21 सदी में लोग किस कर देते हैं क्या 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 नहीं कर देते हैं मैंने तो सिर्फ वो एक शॉट्स का एक जो बिग बॉस में मुझे टास्क दिया था कि आपको उनका मसाज करना है जहां जहां अभी नव जाएगा वहां पे आपको रहना है अभी नव मुझे मसाज करने नहीं दे रहा था क्योंकि जैसे मसाज करने जा रही थी उसकी बीवी सिमिंग पूल में कुदरी थी टेंशन में तो बीवी को देख के कोई भी भढ़के गाना तो मैंने नाडा किंच लिया और नाडा किचनी में जो उसने मेरा भढ़ा कहां दिया जो मैंने उसके से इतना लव लपाटा किया तुमारा शॉट्स गिरा तो नहीं नहीं कितना टाइट लास्टिक लगाया था गिरा तो नहीं तो ये सारे ड्रामी क्यों मैं जनता से पुरे देश के लोगों से मैं जवाब मांगती हूँ मैंने उसको किस तो नहीं करी मैंने उसके साथ बैठके ड्रिंग तो नहीं करी उनके बिस्तर में जाके मैं गंदी हरकते नोक तो नहीं करी लक्षमेंट रेखा तो पार नहीं करी तो इतने ड्रामिक यूँ, I want to know, सब मुझे गेते एक हद हो गई, कौन सी हद, नाडा किछने की, कौन सी हद, भाई साब, अभिनव ने मुझे साड़ी पिनाया, ये बात अलग है कि मैं समोसे जैसी दिख रही थी साड़ी में, He doesn't know कैसे पिनाया था, बट पिनाया ना, तब तो मैंने आवाज नहीं उठाई, दोस्तों, कि मुझे क्यों छुआ नहीं, अननेसरी, मुझे लगता है कि रुभिना दिलेक नहीं रहा उस टाम पे, मेरी हाइप का, और सड़नली उन में एक पती, पती वरता वो जागी, और सड जो उन्होंने किया, मैंने तो एक शब्द किया था, बोला था, टर्की, सलमान जी ने भी उनको बोला, ठर्की शब्द, इस नोट अभी उस लैंगवेज, इसा आई टीजिंग, ऐसे वाला, इस्क्यूज मी, यहाँ पे तो कितनी कॉलेज स्टुडेंट, सब लोग ऐसे, ऐस करते हैं, उनके वीडियो वाइरल होते हैं, क्या, हाँ, तो मैंने आप तो नहीं मारी, मैंने सब ठर्की बोला, कितने लोग ठर्की हैं, यहाँ, नहीं है क्या, तुम लग लड़की को नहीं चड़ते हो, फिर, हाँ, चड़ता है क्या, मैं बहुत अंदर से सैड थी बिग बॉस जर्णी में मुझे कुछ कर दिखाना था क्योंकि मेरा सेकंड टम्स था मुझे लाइफ में फिर से एक मुर्दा राकी को जिन्दा राकी दिखाना था और मुझे कुछ करना था लेकिन दिल में मा का, मा की बिमारी दर्द था, एक तरह मेरे हस्बंड का, वो एक दर्द था, इतने दर्द के बाद भी, मैं, जन्ता के पॉइंट अफ यू, सलमान जी और बिग बॉस के पॉइंट अफ यू, मैं as an entertainment, as an entertainer खरी उतरी, मुझे नहीं पता था मैं अंदर क्या क कर रही हूं, I didn't know, राहुल महाजन के खुद की क्या हस्ती है, बताइए ना, राहुल महाजन के साथ उनका महाजन, अगर सरनिम निकाल दिया जाए तो ही जज़ीर हो, हाँ, मैं उनके महाजन सरनिम की रिस्पेक्ट करती हूं, उनके फादर की, उनके मदर की, उनकी सिस्टर रिस्पेक्ट करती हूं, वरना वो खुद क्या है भाई, वो कौन होता है मुझ पर इल्जाम लगाने वाला, और आज बर्दे बॉइ, आईए, बहुत अच्छी जादी रगी आपकी, क्या कहना चाहेंगे, मैंने इसकी बारे में बाद करते हैं, फिर आज़ीर हूं, थैंक मुझे सिर्फ कानों में एक ही आवाज गुझती, बिग बॉस चाहते हैं के राखी बरतंद होए, बिग बॉस चाहते हैं के राखी बिस्तर लगाए, बिग बॉस चाहते हैं के राखी उड़ जाये, क्योंकि जो धाय महीने का धाय तीन महीने का जो मेरा अंदर का जो सफर है मुझे सिर्फ बिग बॉस के आवास पे ही मैं हर चीज उड़ जाती हूँ, काम करती हूँ, घर का काम कर रही हूँ मैं, ओ माई गॉड, मेरी बहुत बुरी हालत है, ये तो, मैं कांटीर्यू डेफिनेटली करूँ कि कि सल्मान जे ने मुझे अपने लग दिये हैं, उन्होंने मैं खुद अपने हाथ से पिनाया है, तो ब्रेसलेट तो मैं कभी छोड़ती नहीं हूँ, इसको धोड़ा चोटा कराना पड़ेगा, तो यसा हाथ से निकल जाता है, बट टेस मैं, लखी ब्रेसलेट, सल्मान जी के हाथ से पैना हुआ, उनका और मेरा सेम किसी भी कंटस्ट को ये कलर नहीं मिला, जो उनका कलर है, वो ही मुझे मिला, आमसो लखी, सल्मान जी, इंडस्री के मेरे गाड ब्रदर है, और उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया, धन्यवाद मेरा मेरी मा का, और थैंक्यू सो मच, कि मुझे वो 14 लाक उठाने दिये, वो उसके कारण में अप कि तुम तो जीतने वाली थी, वो 14 लाक, जब मौम आपकी कैंसर पिडित है, होस्पिटल में है, तो वो कहता है न, डूबने वाले को तिनके का भी साहरा होता है, मैंने कहा था पहले भी कि मेरा अकाउंट एकदम जीरो बैलेंस हो गया है, क्योंकि जब मैं या से गई थी, अपने हस्बंड को और अपने ब्रदर को मैं उसके जो बैंक के डिटेल्स दे कर गए थी, कि मम्मी को कभी कुछ भी हो जाए तो एडमिट करना, तो टोटली जीरो बैलेंस हो गया था, क्योंकि होस्पिटल में इतना पैसे लग गए थे, जितने भी थे, कैंसर एक बहुत ब माबाप होना बहुत ज़रूरी है, भाई बहन, हमारी फैमिली होना ज़रूरी है, पैसे के तनो इतने इंपॉर्टन नहीं है, लेकिन पैसे बहुत इंपॉर्टन ँभी है विक वास हाउस में जूली है बातरूम में सोरी है उसे मैं बहुत मिस करूंगी